जितने लोग रामचरित मानस पर चर्चा कर रहे हैं, उनको ये घोषित करना चाहिए सार्वजनिक तौर पर कि क्या वो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया से ज्यादा विद्वान और ज्ञानी हैं? मैं मानता हूं कि वो कतई ज्ञानी नहीं है। लोहिया जी बहुत बड़े व्यक्ति थे, ठीक, बहुत बड़े व्यक्ति थे, और सब उनके ही नाम का ताबीज पहन के सब लोग समाजवादी हुए इस देश में, ठीक, उससे पहले तो कुछ नहीं, वही आदि पुरुष हैं, ठीक। रामायण को जितना सिरमाथे लोहिया ने रखा उतना तो किसी पंडित पुजारी ने नहीं रखा। देश भर में रामायण मेला लोहिया जी ने शुरू कराया। अब अगर ये मैं मान लूं कि तेजस्वी, स्वामी मौर्य, चंद्रशेखर, ये जो लोग हैं ये ज्यादा पढ़े लिखे काबिल हैं, इनको आध्यात्मिक चेतना लोहिया जी से ज्यादा है, तो मेरा प्रणाम उनको। अब मैं इस बहस में नहीं उलझ सकता, ठीक है ना, क्योंकि थेथरई का तो कोई जोड़ नहीं होता। कोई ये कह देगा नहीं हम मानते हैं चंद्रशेखर उनसे लोहिया ज्यादा बड़े हैं और मौर्या लोहिया ज्यादा बड़े हैं। अब इस थेथरई में मैं नहीं उलझ सकता। आप लोगों को शुभकामनाएं, आप लोग करिए थेथरई, लेकिन दुनिया भर में कोई नहीं मानेगा कि लोहिया को समझ कम थी। ये समझना होगा ना। लोहिया को पढ़ा है नहीं पढ़ा, जानते हैं नहीं, राम पर, शिव पर, कृष्ण पर, तीनों पर लोहिया ने क्या लिखा है नहीं। हम चंद्रशेखर को पढ़ के इतिहास समझना चाहिए, अध्यात्म समझेंगे, और स्वामी मौर्य को पढ़ के जो कल तक सत्यनारायण की कथा और रामायण भागवत करा रहे थे जब भाजपा में थे, आज भी उनकी बिटिया भाजपा की एमपी है। और कल वो जब भाजपा कंचे बीनने निकलती है चुनाव के समय में तो कोई बड़ी बात नहीं हो मौर्य फिर आ जाए भाजपा में और फिर कहें कि राम से बड़ा कोई नहीं, रामायण से बड़ा कोई नहीं। क्या हम जानते नहीं क्या? अरे किसके नाम की सौगंध ले रहे हो भाई? वो बसपा में थे तो वो अंबेडकर थे, वो भाजपा में आए तो वो जय श्री राम चिल्ला रहे थे, वो सपा में आए तो वो लोहिया और अंबेडकर और सब इकट्ठा कर लिए, कर्पूरी ठाकुर। वो वामपंथी पार्टी में चले जाएंगे तो लेनिन की बात करेंगे भाई। ऐसे लोगों को मैं जानता नहीं क्या? इतना तो सोच लो कम से कम भाई, कुछ तो लिहाज रखो देश का। ये देश को भी निपट ऐसे समझ लिया, ये ठीक नहीं। एक दूसरी और बड़ी बात जिसको मैं कहना चाहता हूं, इस देश में पहले भी मैंने एक बार कही थी ये बात, इस देश को थियोक्रेटिक स्टेट, धर्म आधारित राज्य होने से कोई नहीं रोक रहा था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। मेरी बात से मौलाना साहब भी सहमत होंगे, ठीक है ना? कोई नहीं रोक रहा था। इस देश ने अपने मन से, अपनी इच्छा से पंथ निरपेक्ष राष्ट्र होना स्वीकार किया था, लालू जी के दबाव में नहीं, न भाजपा की मांग पे, दोनों बातें समझ लीजिए, न सपा की मांग पे, न लालू जी की मांग पर, न भाजपा के दबाव में, ना। देश ने अपने मन से, जबकि जो पार्ट हमसे अलग हुआ था वो धर्म आधारित राज्य हो गया जाके। तब एक बात आई निधि के प्रसंग पर, जो मुझे कहना था मैंने कह दिया, आपत्ति जता दी। लेकिन एक बात हमारे मित्र गगन जी ने कही कि महिलाओं के प्रति सोच, आहा, महिला, निधि जी आपको जानकारी है कि नहीं है शायद, वुमेन रिजर्वेशन का 12-15 बार बिल आया लोकसभा में, और हर बार मैं एक पत्रकार के नाते प्रेस गैलरी में रहा। गीता मुखर्जी के समय में सबसे पहले आया, जिस दिन वो आसन पे थे। सबसे ज्यादा बवाल, बिल फाड़ना मंत्री से छीनकर, मालूम किसने किया? आरजेडी और सपा समाजवादी पार्टी। ये बयान किसका था? ये परकटी लड़ औरतें, ये बयान किसका था नारी सम्मान में सदन के भीतर? निधि जी आप सुन रही हैं, है ना? ये बयान किसका था? नारी सम्मान का था, लेकिन था किसका ये तो समझना होगा ना। एक आरजेडी के नेता थे राजनीति प्रसाद, चितरंजन जी जानते हैं कि नहीं पता नहीं, वो मंत्री को धकिया गिरा दिए राज्यसभा में बिल फाड़ने के चक्कर में। क्या फिर बड़ा हंगामा हुआ, मार्शल बुलाए गए, बोले ना बिल नहीं पास हो सकता महिलाओं को आरक्षण का। ये हुआ है इस देश में। कांग्रेस और भाजपा सहमत थे, लेकिन और वामपंथी, लेकिन फिर भी बिल पास नहीं हो पाया। इसलिए ये विषय महत्वपूर्ण है भाई। नारी सम्मान पर बोलना अलग है, उसका पालन कर पाना बिल्कुल अलग किस्म की चीज है। और जो बात मुफ्ती साहब ने कही, मैं उसके पक्ष में मैं सहमत हूं उस बात से। इस देश में राम या राम के चरित्र की कथा, उस पर सवाल उठाए जाने की न जरूरत है, ना आवश्यकता है और ना वो मन स्वीकार्य है देश को। ये भी जान लीजिए। भाजपा है नहीं है छोड़ दीजिए, गांधी जी ने राम को क्यों चुना प्रतीक के तौर पर? गांधी जी भी कम्युनल थे, गांधी जी भी बागेश्वर बाबा के चेले थे क्या? नहीं ना मुफ्ती साहब, गांधी जी और भी कोई नायक चुन सकते थे? वो जानते थे कि इस देश की शिराओं में, इस देश के रक्त में राम का नाम प्रवाहित होता है। आप उसको अलग कैसे कर लेंगे? राजनीति तो हो सकती है, राजनीति करने का मन बनाया है, अच्छी बात है। और आखिरी बात यह, इस देश में कोई राजनीतिक दल ऐसा नहीं जो जाति और धर्म के गुणा गणित के बिना कोई मुद्दा तय करे, कोई कैंडिडेट तय करे चुनाव में, इवन पार्टी का कोई पदाधिकारी भी बना है, उसमें जाति धर्म मजहब तीनों चीजें देखी जाती हैं, अच्छा लगे तो और बुरा लगे तो। कैबिनेट बनाते हो, प्रेस रिलीज जारी करते हो तो उसमें बताते हो कौन कौन जात का मंत्री है। आप टिकट जारी करते हो, उम्मीदवारों की लिस्ट, सब पार्टियां, उसमें जात क्यों मेंशन करते हो? क्यों मेंशन करते हो? संविधान में यह बताया गया क्या लिख करना? रावत साहब, कोई पार्टी ऐसी है जो लिस्ट में यह ना बताए कि इतने एससी, इतने माइनॉरिटी, इतने ओबीसी? और अब तो उनका भी विवेचन होने लगा कि ये कुर्मी, इतना लोधी, ये धीमर, ये ऐसे ऐसे ऐसे। और फिर जब यहां आओ तो कहोगे अरे संविधान के खिलाफ बात कर रहे हैं आप। आप करो तो लीला और हम करें तो ये नहीं चलेगा भाई साहब ना। संविधान की बात करनी है तो मन क्रम वचन से करिए, कड़वा कड़वा थू और मीठा मीठा गप नहीं चलेगा। अगर युद्ध छेड़ा है तो साहस के साथ उसके उसको निभाइए। अगर आपको लगता है कि आप वैचारिक तौर पर सही है या व्यवहारिक तौर पर सही है, आपको इससे राजनीतिक फायदा होगा, देश तय कर देगा 24 में। रामायण आज की नहीं ना, और ना ऐसा है कि पहली बार किसी की निगाह गई, वो ग्रंथ किसी को मिला नहीं, स्वामी मौर्या कोई मिला और चंद्रशेखर जी कोई मिला, वो तो हर घर में पढ़ी जा रही है। लालू जी के घर में भी पढ़ी जा रही होगी रामायण, सब घरों में पढ़ी जा रही है, पहली बार की बात है क्या? फिर टकराव क्यों, फिर विवाद क्यों? इसलिए शक होता है कि विवाद के पीछे एक एजेंडा है। भाजपा जीतेगी, भाजपा के विरोधी जीतेंगे, वो छोटा सवाल है, लेकिन देश का मन खट्टा मत करिए ऐसे मसलों को उठाकर।
एक धारा है देश की जो बह रही है, उसको बाधित करने की कोशिश करेंगे तो तनाव पैदा होगा। धन्यवाद।